नमस्ते दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को सनातनी हिंदू नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज मुझे आपसे बहुत सारी बातें करनी है, लेकिन जो एक क्वेश्चन है जिससे कि लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि हंता वायरस क्या है और ये हंता वायरस क्या कोरोना वायरस की तरह ही ख़तरनाक है, उसके ऊपर बात करते हैं। हंता वायरस जो है वो हर एक वायरस की तरह ही नॉनवेज खाने वालों को ही परेशान करने वाला है, लेकिन इसमें ख़ास बात यह है कि ये चूहे या गिलहरी से फैलता है। दूसरी बड़ी बात कि इसका एक केस मिला है, वो भी चाइना मिला है, और आपको भी पता है कि सिर्फ एक चाइना ही एक ऐसा देश है जो इस तरीके की बेहुदा चीज़ें खाता रहता है। चूहे को खाने से हंता वायरस फैलता है और इसकी एक और ख़ास बात है कि ये एक से दूसरे व्यक्ति तक संक्रमण की तरह नहीं फैलता, केवल खाने से ही फैलता है। अगर आप नहीं खाते हैं तो आपको ये नहीं होगा, इससे डरने की आवश्यकता नहीं है। मुझे आज बहुत सारी बातें ये करनी है कि एक बात तो अगर देखें कि नववर्ष है, बहुत अच्छा दिन है हिंदुओं के लिए। आज जो अयोध्या में पिछले तकरीबन 500 साल से श्री रामचंद्र जी की जो मूर्ति थी वो एक तंबू में एक त्रिपाल के नीचे रखी हुई थी और इसको देख कर के बहुत सारे लोगों को सुकून मिलता था जो वहाँ पर बाबरी मस्जिद बनवाना चाहते थे, जो तकरीबन सत्तावन इस्लामिक देशों से इसके लिए फंड भी इकट्ठा कर रहे थे, जो पिछले 500 साल से इसके लिए लड़ाई लड़ रहे थे, अपनी जी जान से जोड़ी हुई जो असेट होती है उसको पानी की तरह बहा रहे थे, बहुत खुश थे कि वो त्रिपाल के नीचे रहे। लेकिन यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने आज ये कार्य करके दिखाया। वहाँ त्रिपाल से निकाल करके एक अस्थायी मंदिर में मूर्ति स्थापना की, वहाँ पर उन्होंने पूजा अर्चना की। और मैं मानता हूँ कि ये जो नव वर्ष है ये इस रूप में बहुत ऐतिहासिक माना जाएगा। आज के दिन यदि त्रिपाल से हिंदुओं की जो आस्था उसके नीचे रखी हुई थी वो वहाँ से निकल के विस्थापित हुई और चांदी के सिंहासन पर विराजित हुई। इससे थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, पाकिस्तान। पाकिस्तान में हज़ार से अधिक कोरोना पीड़ित लोगों के केसेस आ चुके हैं, काफ़ी लोग वहाँ पर मारे भी जा चुके हैं। वहाँ के जो इंतजामात है वो आप लोगों ने भी देखे हैं, बेहद डरावने हैं, लोग तड़प तड़प करके मर रहे हैं, साफ सफाई का वहाँ पर कोई ध्यान नहीं है। वहाँ का प्रधानमंत्री खुद कह चुका है कि हम अपने लोगों को वो व्यवस्थाएं, वो सुविधाएं नहीं दे सकते, हम पूर्ण लॉकडाउन नहीं कर सकते क्योंकि हमारा जो देश है वो काफ़ी गरीब है और हम लोगों को जो खान पान की सामग्री है वो मुहैया नहीं करा सकते। जिस प्रकार से भारत देश ने घोषणा कर दी है कि वो 80 करोड़ लोगों को राशन पानी देगा, उन तक पहुंचाएगा।
इस तरीके की स्थिति पाकिस्तान में नहीं है। जहां पूरा विश्व एक तरफा होकर के कोरोना से लड़ रहा है, वहीं पर पाकिस्तान एक बार फिर से अपनी नापाक जो उसकी हमेशा से अंदर ही अंदर लगी रहती है ना कि हिंदुस्तान को किसी रूप से नेस्तनाबूत करना है, ख़त्म करना है, कल की नमाज़ तो हमें दिल्ली की जामा मस्जिद में ही पढ़नी है, वो जो उसके दिमाग में कीड़ा है, फिर से उसने सीज़ फायर का उल्लंघन किया। कितनी शर्मनाक बात है कि पूरा विश्व जहां पर इस ऐसी आपदा से निपटने की कोशिश कर रहा है जिसका इलाज तक हमारे पास नहीं है, वहां पाकिस्तानी कठमुल्ले अपने लोगों को भारत के खिलाफ भड़का रहे हैं और वहां पर बमबारी गोलीबारी करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। बात सिर्फ पाकिस्तान तक नहीं रुकती, बात पहुंचती है अफगानिस्तान तक और वहां पर आईएसआईएस हमला करता है एक गुरुद्वारे के ऊपर। जान बची किसी प्रकार से वहां पर एक विधायक की, उसने बताया कि यहाँ पर हम तकरीबन 150 लोग थे जिसमें बच्चे भी थे। अचानक से एक फिदाइन हमलावर आता है, अंदर आते ही अल्लाह अकबर बोलता है, फट जाता है, धनाधन गोलियां चलनी शुरू हो जाती हैं। हम जैसे कैसे कहीं जा कर के छिपते हैं, लेकिन छत का टुकड़ा आकर के हमारे ऊपर गिर जाता है और हम घायल हो जाते हैं। तुरंत वहाँ पर पुलिस पहुँचती है, दोनों तरफ से फायरिंग होती है, चार आतंकवादी मर जाते हैं, लेकिन इसमें टोटल अभी तक जो खबर आई है 26 लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। ये क्या चल रहा है? इस देश में पूर्णतया सुरक्षित अल्पसंख्यक, तथाकथित अल्पसंख्यक, जिनकी तादाद 35-40 करोड़ उन्हीं की मुंह जबानी है, वो लोग कह रहे हैं कि हम यहाँ पर पीड़ित हैं। जबकि आप आए दिन केसेस देख लीजिए, आप डेटा उठा करके देख लीजिए कि सर्वाधिक अपराधों में लिप्त कौन है, लेकिन ये कहते हैं कि हम डरे हुए हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान तथा बांग्लादेश से हिंदुओं को वापस लाए जाने के लिए जो कानून बनाए गए हैं उनके लिए ये हमारे देश के मुसलमान लड़ाई लड़ रहे हैं और अभी भी कह रहे हैं कि हम भूले नहीं हैं, कोरोना जैसे ही वापस जाएगा वैसे ही हम अपनी लड़ाई पर वापस पहुंच जाएंगे। कितनी गजब की बात है। पाकिस्तान अपने यहाँ पर हिंदुओं, सिखों, बौद्ध, पारसियों को जीने नहीं देता। अफगानिस्तान में आईएसआईएस इस्लामिक स्टेट के नाम पर बना हुआ संगठन दनादन गोलियां बरसा देता है, 26 से अधिक लोगों को जान से मार देता है, गुरुद्वारे को पूरी तरीके से तहस नहस कर देता है। वहां पर अल्पसंख्यकों की स्थिति जो है वो बहुत ज़्यादा शोचनीय है, लेकिन भारतवर्ष में अपनी शर्म को पूरी तरीके से दफन कर चुके लोग उन्हीं लोगों को यहाँ पर आने से रोकना चाहते हैं और कहते हैं कि अंकुर आर्य यहाँ बैठ कर के हिंदू मुसलमान करता है।
अब आप खुद देखिए, स्वयं सोचिए, देखिए कि हिंदू मुसलमान कौन कर रहा है, अल्पसंख्यक के नाम पर देश को तोड़ने की बात कौन कर रहा है। जहां देश पूरी तरीके से पूरी शक्ति के साथ में कोरोना से लड़ रहा है, वो लोग कह रहे हैं कि हम सरकार से लड़ेंगे और इस कोरोना के जाने के बाद में हम फिर से सरकार से लड़ेंगे, हम इस कानून के खिलाफ एक बार फिर से लड़ेंगे। मैंने पहले भी कहा था कि कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं किसी की, लेकिन क्या इन लोगों ने एक बार भी इन बाहर के तीन देशों से आने वाले भारतीयों का या फिर कहें कि हिंदुओं का या फिर कहें कि गैर मुस्लिमों का एक बार भी स्वागत किया? नहीं किया। एक बार भी नहीं कहा कि सीएए के द्वारा जो हिंदू जो सिख यहाँ पर आ चुके हैं उनका हम स्वागत करते हैं, एक बार भी नहीं। ये नफरत का लेवल बताता है। दोस्तों, एक बार फिर से मैं आप लोगों से अपील करना चाहूँगा, अपने घरों में रहें, बाहर ना निकलें, चीज़ों को व्यवस्थित रूप से खर्च करें, दुकानों पर झपट्टे मारी ना करें, सामानों को जोड़ करके ना रखें, अपने घरों में अपने बच्चों और बुजुर्गों का ख्याल रखें, फिर भी दूरी तो बनाए रखें। लेकिन इससे हमें एक सीख और मिलती है। जनता कर्फ्यू हुआ, अगले दिन थोड़ी बहुत चहल पहल हुई और आज पूरा का पूरा जो दिन है वो 21 दिन के लॉकडाउन का पहला दिन था। लेकिन तिरुमला तिरुपति से एक बहुत अच्छी तस्वीर आई है। मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि किस प्रकार से हमारे यहाँ तो आसमान थोड़ा साफ रहता ही है, लेकिन दिल्ली एनसीआर के पिक्चर्स मैंने देखे, वहाँ रात को तारे चमक रहे हैं, दिन में मौसम बहुत अच्छा है, ठंडी हवा चल रही है, चिड़िया जो है चहचहा रही हैं। लेकिन तिरुमला से आया एक वीडियो जिसमें आप देखेंगे कि हिरण जो है वो सड़कों पर निकले हुए हैं, यानी कि जो नेचर है वो रिक्लेम कर रही है अपने स्पेस को। इस पूरे के पूरे जगह को हम लोगों ने ही ऑक्यूपाई किया। यहाँ पर जंगल हुआ करते थे, जानवर हुआ करते थे, हम लोगों ने उन जानवरों को मारना और खाना शुरू कर दिया, उनके जंगलों को निपटाना शुरू कर दिया और वहाँ पर बड़ी-बड़ी इमारतें बना दी। इस नाम पर कि ऊपर वाले ने सिर्फ और सिर्फ इंसान को ये नेमत बख्शी है, बाकी उसके अलावा किसी को भी कोई भी अधिकार नहीं है आवाज़ उठाने का। मैं कुछ मजहब विशेषों की बात कर रहा हूँ। मैंने शुरुआत में ही आपको जो सनातनी हिंदू नववर्ष की शुभकामनाएं दी, यदि हम उसकी थ्योरी से चलें तो इसमें सभी प्राणियों की इनके बीच में सद्भाव हो तथा इन सब की रक्षा हो, इसके लिए प्रार्थनाएं की जाती हैं।
उन हिरणों का जो ये वीडियो है उसको देख करके मन को शांति मिलती है, लेकिन कहीं ना कहीं वो इन चीज़ों को जब देख रहे हैं या सूंघ रहे हैं, पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये चीज़ें क्या हैं, तो उनको लग रहा है कि कुछ विपरीत चीज़ है, ये हमारे नेचर की चीज़ नहीं है। यहाँ उनको ऐसा लग रहा है कि उनका घर तोड़ फोड़ करके किसी ने कुछ और चीज़ें बना दी हैं। आप कर्फ्यू में हैं और इन 21 दिन में कुछ चीज़ें बदल जाएं, आप बाहर निकल करके क्या देखेंगे? आप सोचिए जरा कि इन जानवरों के ऊपर कितने सालों का या सदियों का कर्फ्यू लगा होगा, और वो आज निकल करके देख रहे हैं और उनको लग रहा है कि ये तो हमारा घर है ही नहीं, हमने इसको कितना विरूपित कर दिया है। आप सोचिए कि 4 अपराधियों को फांसी दी गई, उन पर 7 साल तक कार्यवाही चली, उनके पक्ष को सुना गया, उनके विपक्ष को सुना गया, तब जाकर के उनको मृत्युदंड दिया गया। लेकिन हम लोग, इंसान लोग, ये कह करके कि हमारे खुदा ने, हमारे अल्लाह ने, हमारे प्रॉफिट ने सिर्फ ये जो पूरी की पूरी ज़मीन है, जायदाद है, यहाँ की जितनी भी चीज़ें हैं वो केवल और केवल हमारे भोग के लिए दे रखी हैं, बाकी सबको हम ख़त्म कर सकते हैं, जब चाहे काट सकते हैं। आप सोचिए कि इस मेंटालिटी के चलते हुए हम एक जानवर को जिसका हमको गोश्त अच्छा लग रहा है या देखने में अच्छा लग रहा है, उसको पकड़ करके उसको छुरियों से रेत देते हैं, काट करके उसको फेंक देते हैं, पका करके खा जाते हैं। ये कैसी मेंटालिटी है? हम उसके बारे में सोचते ही नहीं हैं कि उसकी सज़ा क्या थी। दोस्तों, किसी भी प्राणी की कोई सज़ा नहीं है, लेकिन हम उसको बलि के नाम पर पे, कुर्बानी के नाम पर पे या फिर जीभ के स्वाद के लिए उसको खा जाते हैं। लगातार जो नेचर को नष्ट कर रहे हैं, लगातार नीचे कमेंट में गालियां आकर के देते हैं, हम गाय को खा जाएंगे, गाय का भेजा खाने से कोरोना दूर हो रहा है, गाय मैंने अभी खाई चटकारे लिए, इस तरीके की बातों से जो चिढ़ाते हैं, उनको याद होना चाहिए कि उनके पोपट साहब जो थे वो गधी का दूध और ऊँट का मूत पी करके बड़े हुए और मर गए। अगर ये गायें और दुधारू पशु नष्ट हो गए तो क्या तुम अपने बच्चों को कुतिया का दूध और ऊँटनी का मूत, ऊँटनी भी खत्म हो जाएगी तो कुतिया का दूध और गधी का मूत पिलाओगे? क्योंकि ये दो ही ऐसे हैं जिनको खाया नहीं जाता है, खाया नहीं जा सकता है। तो ये क्वेश्चन बनता है, दुधारू पशुओं के लिए हम क्या कर रहे हैं, जंगली जानवरों के लिए हम क्या कर रहे हैं? आप चाहे आज अपने मजहब के नाम पर या फिर विकास के नाम पर कितना भी दोहन इस प्रकृति का कर लीजिए, सिर्फ एक सैलाब बाकी है हमारे और उस नेचर के रिक्लेम करने के बीच में। और नेचर उनकी सुनेगा जिनके लिए पृथ्वी बनी है, जो इस पृथ्वी को उसकी हारमोनी में रखना चाहते हैं, जो उस हारमोनी में स्वयं भी जीने के उसूलों से लैस हैं, सिर्फ और सिर्फ वही लोग जिएंगे। एक भूकंप, एक आपदा, एक सुनामी काफ़ी है पूरी धरती को लीलने के लिए, और वो जानवर, वो जीव जंतु फिर भी जिंदा रह लेंगे सिवाय इंसान के।
दोस्तों, अभी 20 दिन बाकी हैं। इस 20 दिन में मैं तो कहता हूं पूरी जो धरती है वो रुक जानी चाहिए, तब देखेगा कि हमारी वायु में, हमारे वातावरण में कितनी शुद्धि आएगी, जानवरों को कितनी शांति मिलेगी। आज हमें लग रहा है पता कि जानवर इंसान की तरह सड़कों पर खुला घूम रहा है और इंसान जो जानवरों को पिंजरों में डालता था वो खुद आज पिंजरों में बंद है। कोरोना वायरस का यही एक सबसे पॉजिटिव जो फेस मुझे दिखाई देता है वो ये है। इंसान कोई ख़त्म होने वाली प्रजाति नहीं है शेर की तरह कि इसको बचा करके रखा जाए और संजो करके रखा जाए। आठ अरब हो चुके हैं, कुछ लोग चले भी गए तो क्या, लेकिन जिस प्रकृति को हमने दंश दिया है उसका वास्तविक स्वरूप हमें अगले 20 दिन में अगर कहीं भी देखने को मिल जाए तो हमारा जीवन धन्य है। जो हमने इसके ऊपर इतने घाव दिए हैं, कहीं ना कहीं उसका थोड़ा सा भी मलहम हम लगाने में अगर सक्षम हो पाए तो मैं मानता हूं कि यह हमारा जीवन धन्य है। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं बहुत सारी बातें आप लोगों से करना चाहता हूं, अगले वीडियोस में फिर से करूंगा। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो उसको सबके साथ में शेयर अवश्य करें। मेरे संग बोलिए सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।